हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे लीनियर वेरिएबल differential transformer की वर्किंग के बारे में, जिसे LVDT के नाम से भी जाना जाता है। LVDT एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जो डिस्प्लेसमेंट मेजरमेंट के लिए यूज़ होता है और ये बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट होता है डिस्प्लेसमेंट मेजर करने के लिए। तो हम इसकी कंस्ट्रक्शन डिटेल्स के बारे में जानते हैं। ये मतलब एक इंसुलेटिंग सिलेंडर होता है जिसके अंदर ये एक मैग्नेटिक कोर प्लेस होती है। ये जो इंसुलेटिंग सिलेंडर होता है ये बैकेलाइट से बना होता है और इसके अंदर एक प्राइमरी वाइंडिंग होती है। ये जो ऊपर वाली है ये प्राइमरी वाइंडिंग है और ये जो नीचे वाले दो वाइंडिंग्स है ये दो सेकेंडरी वाइंडिंग्स होते हैं, ई एस वन और ई एस टू। तो ये दोनों सेकेंडरी वाइंडिंग्स और ये दोनों वाइंडिंग्स के जो सेकेंडरी वाइंडिंग्स होते हैं उनके नंबर ऑफ़ टर्न्स इक्वल होते हैं और ऑपोजिट डायरेक्शन में वाइंड किए होते हैं। तो चलिए देखते हैं इसकी वर्किंग। जब ये कोर जब ये सेंटर को होता है तभी जो सेकेंडरी वाइंडिंग्स दो, दोनों सेकेंडरी वाइंडिंग्स में equal amount of EMF induce होता है। मतलब जो ईएमएफ का आउटपुट होता है ई ओ, उसको अगर हम लिखेंगे E S one minus E S two, तो ये इक्वल नंबर ऑफ होता है, ईएमएफ होता है दोनों में, तो इसका आंसर ज़ीरो आता है जब ये सेंटर को होता है तब। तो ईएमएफ इंड्यूस्ड दोनों इसमें मतलब जो आउटपुट ईएमएफ होता है वो ज़ीरो होता है क्योंकि दोनों इधर इक्वल होता है। तो जब ये कोर लेफ़्ट साइड को मूव होता है वो टाइम पे जो एस वन वाइंडिंग में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो ज़्यादा होगा और एस टू वाइंडिंग में कम होता है क्योंकि ये कोर है ना, ये ईएमएफ को कैरी करता है, जो डायरेक्शन में ये कोर जाता है वो डायरेक्शन में ईएमएफ को कैरी करता है। तो जब ये लेफ़्ट साइड को मूव होता है तब ई एस वन में जो ई एम एफ़ होता है मतलब एस वन वाइंडिंग में जो ई एम एफ़ वो बढ़ जाता है और एस टू वाइंडिंग में कम हो जाता है। तो ये कोर अभी ये लेफ़्ट साइड को मूव हुआ है, इसलिए तो ये ई एस वन ज़्यादा है। जब ये कोर राइट साइड को मूव होता है, तब ई एस टू वाइंडिंग में ई एम एफ़ ज़्यादा इंड्यूस होता है और E M F E S one में कम होता है।